नमस्ते बच्चों, मैं पवन लक्षकार पीजीटी अर्थशास्त्र जवाहर नवोदय विद्यालय बाड़मेर राजस्थान से आपका स्वागत करता हूँ। आज का हमारा टॉपिक है अर्थशास्त्र का अध्याय चार, भारत में खाद्य सुरक्षा। ये एनसीईआरटी कक्षा नौ का टॉपिक है, तो देखते हैं हम इस टॉपिक के बारे में। आइए। खाद्य सुरक्षा, जैसा कि आप देख सकते हैं, यह दो अक्षरों से मिलकर बना है, दो शब्दों से, खाद्य और सुरक्षा, अर्थात खाद्यान्न की सुरक्षा प्रदान करना जनता को, उसी को खाद्य सुरक्षा कहते हैं। बंगाल में ये उन्नीस सौ तैंतालीस में अकाल पड़ा था, जिसकी फोटो आप बैकग्राउंड में देख रहे हैं। दाईं तरफ आप अनाज की बोरी देख रहे हैं, फिर बीच में आप पीडीएस का चित्र देख रहे हैं और नीचे करेंसी देख रहे हैं। इन्हीं तीन तत्वों पर निर्भर करती है खाद्य सुरक्षा। तो खाद्य सुरक्षा हमारी क्या है? इसमें तीन तत्व शामिल होते हैं। पहला तत्व है खाद्यान्न की उपलब्धता। इसमें कौन-कौन से आते हैं? इसके तीन पार्ट हैं। पहला पार्ट बफर स्टॉक, दूसरा पार्ट खाद्यान्न का उत्पादन और तीसरा आयात। अर्थात खाद्य उपलब्धता से तात्पर्य है कि देश में कितना उत्पादन का बफर स्टॉक रखा गया है, देश में करंट में कितना प्रोडक्शन हो रहा है और देश ने कितना विदेशों से वस्तुओं का आयात किया है। इन तीनों तत्वों को मिलाकर जो टोटल प्रोडक्शन होता है, कुल उत्पादन होता है, उसी को हम क्या कहते हैं? खाद्य उपलब्धता। दूसरा पॉइंट आता है हमारा खाद्यान्न की पहुंच। खाद्यान्न की पहुंच क्या बताता है? खाद्य प्रत्येक व्यक्ति को मिले, इसी को खाद्यान्न की पहुंच कहते हैं। और कैसे मिलता है ये खाद्यान्न प्रत्येक व्यक्ति को? राशन की दुकानों के माध्यम से। इस नंबर दो पॉइंट का आविष्कार अमर्त्य सेन जी ने किया था। उन्होंने इस दूसरे पॉइंट की रचना की, वरना पहले खाद्य सुरक्षा का मतलब पहला और तीसरा पॉइंट था, बीच वाले दूसरे पॉइंट की रचना श्रीमान अमर्त्य सेन जी ने की है। खाद्यान्न की पहुंच के लिए आप देख सकते हैं चित्र में कार्टून बना हुआ है, ये पीडीएस है, इसके माध्यम से खाद्यान्न की पहुंच घर-घर तक उपलब्ध होती है। फिर है तीसरा पॉइंट हमारा खाद्यान्न का सामर्थ्य या क्रय शक्ति। जाहिर बात है, अगर खाद्य उपलब्ध भी हो, खाद्यान्न की पहुंच भी हो और लोगों के पास अगर क्रय शक्ति नहीं हो, पैसा नहीं हो, तो वो कैसे खरीदेंगे? इसलिए खाद्य सुरक्षा का तीसरा पॉइंट क्या होता है कि सभी लोगों के पास इतना पैसा हो कि वो खाद्यान्न खरीदने में समर्थ हो। इसीलिए आप देख सकते हैं दाईं तरफ मैंने क्रय शक्ति का प्रतीक रुपए दिखाया है। खाद्य सुरक्षा की जरूरत किसे है और खाद्य असुरक्षित कौन है? खाद्य सुरक्षा की जरूरत केवल गरीब ही नहीं बल्कि सभी लोगों को होती है, अर्थात अमीरों को भी खाद्य सुरक्षा की जरूरत होती है। प्राकृतिक आपदा, भूकंप, सूखा, बाढ़, सुनामी, फसलों के खराब होने से पैदा जब अकाल हो जाता है तो उस स्थिति में अमीर हो या गरीब, सभी को खाद्यान्न की सुरक्षा की आवश्यकता होती है। जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं, दाईं तरफ आपको गरीब लोग भी दिख रहे हैं जिन्हें हमेशा खाद्य सुरक्षा की जरूरत होती है। फिर सुनामी देख रहे हैं आप बड़ी-बड़ी लहरों के रूप में, फिर बाढ़ देख रहे हैं आप, फिर ये सूखे की स्थिति देख रहे हैं और फिर ये भूकंप की स्थिति देख रहे हैं। ये स्थितियां ऐसी हैं कि इसमें आप कितने ही अमीर हो, लेकिन अमीर होने के बावजूद आपको क्या हो सकता है? पैसे की किल्लत हो सकती है, खाद्यान्न की किल्लत हो सकती है। आप पैसा देना चाहते हो, आपके पास है लिमिटेड पैसा, उसे चुकाना भी चाहते हो, लेकिन खाद्यान्न उपलब्ध ही नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि इन प्राकृतिक परिस्थितियों पर किसी का वश नहीं चलता और उस राज्य में या उस क्षेत्र में खाद्यान्न की कमी हो जाती है। तो इसलिए खाद्य सुरक्षा की जरूरत केवल गरीबों को नहीं है, सभी लोगों के लिए है। अगला पॉइंट हमारा, किसी आपदा के समय खाद्य सुरक्षा कैसे प्रभावित होती है? तो इसका आंसर है, किसी प्राकृतिक आपदा जैसे सूखे के कारण पैदावार की कुल उपज में क्या हो जाती है? गिरावट आ जाती है। मान लीजिए कोई सूखा पड़ गया तो उससे क्या होगा? प्रोडक्शन, उत्पादन क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। इससे प्रभावित क्षेत्र में क्या हो जाएगी? खाद्यान्न की कमी हो जाएगी। और जैसे ही खाद्यान्न की कमी होगी, पूर्ति कम होगी, तो क्या हो जाएगी? कीमतें बढ़ जाएंगी, क्योंकि पूर्ति घटती है तो कीमतें बढ़ जाती है। तो कुछ लोग ऊंची कीमतों पर फिर खाद्य पदार्थ नहीं खरीद पाएंगे। अगर यह आपदा ज़्यादा बड़ी रहती है, लंबे समय तक बनी रहती है, तो फिर ये कौन सी चीज़ को जन्म देती है? भुखमरी की स्थिति पैदा कर देती है। व्यापक भुखमरी से अकाल की स्थिति बन सकती है, इसलिए हमें खाद्य सुरक्षा की आवश्यकता होती है। अकाल का क्या अर्थ है? अनाज के अभाव और व्यापक भुखमरी को ही क्या कहते हैं? अकाल। अर्थात खाद्यान्न की अनुपलब्धता होती है, उसी को अकाल कहा जाता है। अब अकाल के साथ एक शब्द और आता है जो आप नहीं जानते होंगे, सुनते भी कम ही होंगे, त्रिकाल। त्रिकाल क्या होता है? त्रिकाल के तीन भेद हैं। पहला अन्न का काल, दूसरा अन्न और चारे का काल, तीसरा अन्न, चारे व जल का काल। अर्थात जब ये तीनों मिल जाते हैं, अकाल के ये तीनों रूप मिल जाते हैं, तो उसे त्रिकाल कहते हैं। इस त्रिकाल में क्या होता है? अन्न का भी अकाल हो जाता है, चारे का भी अकाल हो जाता है और जल का भी अकाल हो जाता है। तो इन तीनों के मिक्सर को ही क्या कहते हैं हम? त्रिकाल। देखें अब बंगाल के अकाल के बारे में हम जानते हैं।
उन्नीस में जब द्वितीय विश्व युद्ध अपने चरम पर था, तब बंगाल में भारी अकाल पड़ा था, जिसमें लाखों लोग मारे गए थे। ये ऐसी भयावह मानवीय त्रासदी थी जिसे कम ही याद किया जाता है। इस अकाल के दौरान आलम ऐसा था जब लोग अपने ही बच्चों को नोच नोच कर खाने को विवश थे। उन्नीस में बंगालियों को जिस आपदा का सामना करना पड़ा, वो विश्व के इतिहास की सबसे बड़ी आपदाओं में से एक है। लोग भूखे मर रहे थे क्योंकि ग्रामीण भारत में खाने पीने की चीजें उपलब्ध नहीं थीं, इसलिए लोग कोलकाता, ढाका जैसे बड़े शहरों में खाने और आश्रय की तलाश में पहुंचने लगे। लेकिन वहां ना खाना था ना रहने की जगह। उन्हें रहने की जगह सिर्फ कूड़ेदानों के पास ही मिल रही थी, जहां उन्हें कुत्ते बिल्लियों से संघर्ष करना पड़ता था ताकि कुछ खाने को मिल जाए। कोलकाता, ढाका की सड़कें कंकालों से भर गई थीं। इंसानी ढांचे जो कई दिनों से भूखे थे और सिर्फ मरने के लिए ही बंगाल के कस्बों और शहरों में पहुंचे थे।
अब देखते हैं खाद्य असुरक्षित कौन है। तो खाद्य असुरक्षित ये छह प्रकार के लोग हैं जनरली। पहला है भूमिहीन। भूमिहीन का मतलब क्या है? जिसके पास भूमि नहीं है उन्हें हम भूमिहीन कहते हैं। तो जिसके पास भूमि नहीं है वो खेती भी नहीं कर सकता। आप देख सकते हैं चित्र में दाईं तरफ बिल्कुल ऊपर ही ऊपर कोने में वहाँ कुछ मजदूर खेत में कार्य कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि इनके पास भूमि नहीं है तो ये दूसरों के खेतों में कार्य करते हैं। नंबर दो, पारंपरिक दस्तकार। आप देख सकते हैं दाईं तरफ एक लड़का छोटे से कुछ बना रहा है, टोकरियाँ वगैरह, तो ये पारंपरिक दस्तकार है। तीसरा, निरक्षर लोग। आप देख सकते हैं नीचे की साइड में कुछ महिलाएँ स्लेट लेकर पढ़ाई करने की कोशिश कर रही हैं। नंबर चार, भिखारी। आप देख सकते हैं ये हाथ भिखारी का प्रतीक है। नंबर पाँच, अनियमित श्रमिक, जिन्हें हम दिहाड़ी मजदूर भी कहते हैं। ये देखिए ऊपर ही ऊपर आप, जिसमें लोग नरेगा के तहत वर्क कर रहे हैं, ये दिहाड़ी मजदूर हैं। नंबर छः, अनुसूचित जनजातियाँ, ये आदिवासी लोग हैं, आप चित्र में देख सकते हैं, ये सबसे ज़्यादा असुरक्षित हैं। तो ये छह ग्रुप सबसे ज़्यादा खाद्यान्न के प्रति असुरक्षित हैं क्योंकि इनकी आय के स्रोत बहुत कम होते हैं, इसलिए सबसे ज़्यादा परेशानी भी खाद्यान्न की इन्हीं को आती है। अब देखते हैं भुखमरी का अर्थ। जीवन जीने के लिए आवश्यक संतुलित पोषित भोजन की अनुपलब्धता को ही भुखमरी कहते हैं। सिंपल सी बात कि जीवन जीने के लिए जितना हमें संतुलित पोषण चाहिए, अगर वो नहीं मिलता है तो हम किसके शिकार हो जाते हैं? भुखमरी के। भुखमरी के दो आयाम हैं। पहला है दीर्घकालिक भुखमरी, लंबे समय तक यानी कि दीर्घकाल तक कम मात्रा में और गुणवत्तापूर्ण भोजन की कमी अगर हो तो उससे हम किस में चल जाते हैं? दीर्घकालिक भुखमरी में। नंबर दूसरा, मौसमी भुखमरी। मौसमी भुखमरी में किसी मौसम विशेष में रोजगार नहीं मिलने के कारण जब आय नहीं होती है तो व्यक्ति उस दौरान अपना संपूर्ण पोषण नहीं प्राप्त कर पाता, तो इसे मौसमी भुखमरी कहते हैं। यह कब होती है? फसल उपजाने, काटने और अगले चक्र में पुनः फसल उपजाने के बीच मौसमी भुखमरी अक्सर देखने को मिलती है। कैसे? कि मान लीजिए किसी बड़े किसान ने अपने यहाँ फसल लगाई, तो जब फसल लगा रहा था, रोप रहा था बीजों को, तब तो मजदूर लगा लिए। फिर जब हो गया उसका काम, फिर उसको उसने ऑटोमेटिक क्या लगा दिए, स्प्रिंकलर सिस्टम, पानी के लगा दिए, सब कुछ लगा दिया उसने। तो फिर वो क्या है, अपने आप ग्रो करते रहेंगे एक दो महीने तक, तब तक और मजदूरों की जरूरत होगी नहीं, तो वो क्या है, बेरोजगार हो जाएँगे मजदूर। फिर काटने के वक्त उनको मजदूरों को बुला लेगा, फिर उन्हें रोजगार मिल जाएगा और फिर उन्हें जॉब छोड़ देगा, क्योंकि कटाई हो जाएगी, फिर उसके बाद अगली फसल बोने में फिर टाइम लगता है। तो इस दौरान वो क्या रहेंगे, मजदूर बेरोजगार रहेंगे। तो बेरोजगार रहेंगे तो उनके पास संतुलित पोषण के लिए धन नहीं रहेगा, तो वो मौसमी भुखमरी के शिकार हो जाएँगे। आपने देखा होगा कुल्फ़ी भुट्टे वाले लोग, कुल्फ़ी वाले लोग गर्मियों में तो बहुत आइसक्रीम वाले लोग दिखते हैं आपको, फिर अचानक से सर्दी आती है कहाँ गायब हो जाते हैं, क्योंकि सर्दियों में लोग आइसक्रीम नहीं खाते, भुट्टे नहीं खाते हैं, तो उस कारण लोग क्या होते हैं, वो दूसरे रोजगार में शिफ्ट हो जाते हैं। तो उस दौरान जब एक रोज़गार से दूसरे रोज़गार में वो शिफ्ट होते हैं तो वो क्या होते हैं, मौसमी भुखमरी के शिकार हो जाते हैं, क्योंकि उस दौरान उन्हें पैसा नहीं मिलता है। आप देख सकते हैं दाईं तरफ चित्र में एक कुल्फी वाला है जो केवल गर्मियों में ही दिखाई देता है। ये मजदूर हैं, दूस ऊपर की साइड में आप देख रहे होंगे खेत में कटाई कर रहे हैं। फिर ऊपर ही ऊपर है बिल्कुल दीर्घकालिक भुखमरी के लोग जो हमेशा भुखमरी के शिकार रहते हैं, भोजन की कमी के शिकार रहते हैं। तो ये संतुलित भोजन भोजन इन्हें नहीं मिल पाता है। उन्नीस में पड़े बंगाल अकाल के बाद भारत ने कृषि में आत्मनिर्भरता की ओर कदम बढ़ाया और आत्मनिर्भर भारत की एक नई पहल स्टार्ट हुई। इसके अंदर सबसे बड़ा योगदान हरित क्रांति ने दिया। हरित क्रांति, यह क्रांति उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में प्रारंभ हुई थी और इसका उद्देश्य कृषि उत्पादन को बढ़ाना था और जिसमें यह सफल भी रही। सबसे ज़्यादा फायदा इस क्रांति का गेहूँ और चावल को मिला और पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश ने इस फसलों का सबसे ज़्यादा लाभ उठाया क्योंकि वहाँ के किसान समृद्ध थे, वहाँ पानी था, इस कारण से इन्होंने सबसे ज़्यादा उत्पादन बढ़ाने में योगदान दिया। आप देख सकते हैं चित्र में नीचे की साइड में ये बाईं तरफ ये चावल की फसल है और दूसरी साइड में ये गेहूँ की फसल है और तीसरी साइड में आप देखेंगे राइट हैंड में तो ये क्या है, आधुनिक कृषि के तरीके, एच वाई बी बीज, रासायनिक उर्वरक। आप देख सकते हैं हरित क्रांति में इन सब का प्रयोग किया गया जिससे कि उत्पादन बढ़ गया। कौन कौन सी चीज़ों का प्रयोग किया गया? अधिक उपज देने वाली बीजों का प्रयोग किया गया, उर्वरक का प्रयोग किया गया, कीटनाशक का प्रयोग किया गया, बाँध का प्रयोग किया गया, बिजली का प्रयोग किया गया, सिंचाई का प्रयोग किया गया, पंप सेट, नहरें, इनका प्रयोग किया गया, फिर ट्रैक्टर का प्रयोग किया गया और भी जो आधुनिक मशीनें हैं कृषि की उन सब का प्रयोग किया गया। इसका परिणाम क्या हुआ कि कृषि में उत्पादन बहुत तेज गति से बढ़ा और हमारे देश को आत्मनिर्भर बना दिया हरित क्रांति ने। इसलिए हरित क्रांति का भारत की कृषि में आत्मनिर्भरता बनाने में बड़ा योगदान है, अविस्मरणीय योगदान है। अब देखते हैं भारत में खाद्य सुरक्षा के घटक। पहला है बफर स्टॉक। आपातकालीन स्थिति में वस्तु की कमी को भरने के लिए वस्तुओं का स्टॉक करना ही बफर स्टॉक कहलाता है। बफर स्टॉक क्यों किया जाता है? ताकि आपातकाल में खाद्यान्न की कमी ना हो, इसीलिए बफर स्टॉक सरकार के द्वारा किया जाता है। सरकार गेहूँ तथा चावल के साथ साथ अन्य खाद्यान्नों का भंडारण बफर स्टॉक के द्वारा करती है। बफर स्टॉक को केंद्रीय पूल भी कहा जाता है। इसका प्रयोग सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत वितरण के साथ साथ सूखा, फसल बर्बादी और ऐसी ही कई आपातकालीन स्थितियों में हालातों से निपटने के लिए किया जाता है। प्रत्येक साल के तीसरे माह की शुरुआत में एफसीआई के बफर स्टॉक में कितना अनाज होना चाहिए इसकी सीमा तय होती है। ये एफसीआई क्या है? Food corporation of India. तो बफर स्टॉक क्या होता है? एफसीआई रखता है अपने पास। सरकार क्या करती है? आपातकालीन स्थिति से निपटने के लिए खाद्यान्न का भंडार रखती है, उसी को बफर स्टॉक कहते हैं।
यहाँ आप चित्र में देख सकते हैं न्यूनतम बफर स्टॉक और हमारा बफर स्टॉक का क्या है। आप देख सकते हैं कि बफर स्टॉक का नॉर्म तो है ब्लू लाइन से दिख रहा है और जबकि जबकि एक्चुअल स्टॉक है ऊपर वाली रेड लाइन से। तो रेड लाइन हमेशा इस ब्लू लाइन से ऊपर ही रही है भारत की। क्यों रही है? क्योंकि भारत ने उन्नीस के अकाल से बहुत कुछ सीखा है और भारत हमेशा जितने नॉर्म्स हैं कि इतना बफर स्टॉक रखना चाहिए, उससे कहीं ज़्यादा हम बफर स्टॉक खाद्यान्न का भंडार रखते हैं आपातकाल से निपटने के लिए। न्यूनतम समर्थन कीमत, जिसे मिनिमम सपोर्ट प्राइस एमएसपी भी कहते हैं, क्या होती है ये? अति उत्पादन के समय, ध्यान दें, अति उत्पादन के समय, कम उत्पादन के समय ये प्रॉब्लम नहीं आती है। जब ज़्यादा उत्पादन हो जाता है तभी न्यूनतम समर्थन कीमत की आवश्यकता महसूस होती है। अति उत्पादन के समय किसानों को होने वाली हानि से बचाने के लिए सरकार द्वारा अनाज की खरीद के लिए एक निर्धारित कीमत तय की जाती है, उसी को समर्थन मूल्य या एमएसपी कहते हैं। सिंपल सी भाषा में मान लीजिए किसी एक किसान के किसी साल फसल अच्छी हो जाए तो उसे नुकसान होगा या फ़ायदा? उसे फ़ायदा होगा क्योंकि उस किसान की अच्छी फसल हुई है। लेकिन अगर संयोग कीजिए कि पूरे देश में अगर गेहूँ की फसल बहुत अच्छी हो जाए तो फिर क्या होगा? उत्पादन बहुत ज़्यादा हो जाएगा गेहूँ का, तो दाम क्या हो जाएँगे गेहूँ के? बहुत कम हो जाएँगे। इतने कम हो जाएँगे कि किसान को उसकी लागत भी नहीं मिलेगी और उसे नुकसान होने लग जाएगा। तो इसी नुकसान से बचाने के लिए सरकार क्या कहती है कि ये एमएसपी है हमारी तरफ से, जितनी इस गेहूँ की लागत होती है हम ये तय करते हैं कि इतना किसान को इसका मिलना चाहिए दाम। अब अगर किसान को अगर मार्केट में ज़्यादा पैसा मिल रहा है तो वो मार्केट में बेच सकता है अपना गेहूँ, और अगर मार्केट में कम कीमत मिल रही है तो वो सरकार को एमएसपी पर अपना गेहूँ बेच सकता है। तो इस प्रकार से न्यूनतम समर्थन कीमत किसानों की रक्षा के लिए बनाई गई है। आप देख सकते हैं यह चार्ट है न्यूनतम समर्थन मूल्य का 2010-11 से लेके 2020-21 तक। आप देख सकते हैं अलग-अलग कैटेगरी है। पहले धान है, धान में कॉमन, ग्रेड ए, इन सब के भाव आप देख रहे होंगे 2010-11 की तुलना में बढ़ते जा रहे हैं। पहले कॉमन धान का भाव था 1000 और बढ़कर वो 2019-20 में कितना हो गया? 1815। ग्रेड ए का भाव कितना हो गया बढ़कर 1835। गेहूँ का भाव जो 2010-11 में 1100 रुपये था वो अब बढ़कर कितना हो गया 2020-21 में 1925 रुपये। ज्वार का भाव क्या हो गया है 900 से बढ़कर 2570 रुपये उन्नीस बीस में। ज्वार का क्या हो गया है भाव हाइब्रिड का 880 से बढ़कर 2550। बाजरे का भाव 880 से बढ़कर 2000। रागी का भाव नौ सौ पैंसठ से बढ़कर 3150 और मक्के का भाव 880 से बढ़कर 1760 और अंत में जौ का भाव 750 से बढ़ाकर 1525 भारत सरकार ने कर दिया है। तो इस प्रकार से भारत सरकार ने समय-समय पर न्यूनतम समर्थन मूल्य बढ़ाकर किसानों की मदद करने की कोशिश की है ताकि किसान अपने प्रोडक्शन को सरकार को बेच सकें यदि उन्हें नुकसान हो रहा है मार्केट में तो।
नंबर दो, सार्वजनिक वितरण प्रणाली। भारतीय खाद्य निगम द्वारा अधिप्राप्त अनाज को सरकार विनियमित राशन दुकानों के माध्यम से समाज के गरीब वर्गों में बांटती है, वितरित करती है। इसे ही सार्वजनिक वितरण प्रणाली, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पीडीएस कहते हैं। अब अधिकांश क्षेत्रों, गांवों, कस्बों तथा शहरों में राशन की दुकानें हैं। देश भर में लगभग साढ़े पाँच लाख राशन की दुकानें हैं। राशन की दुकानों में जिन्हें हम उचित दर वाली दुकान भी कहते हैं, चीनी, खाद्यान्न, खाना पकाने के लिए मिट्टी का तेल आदि मिलता है। ये सब बाजार कीमत से हमें कम कीमत पर बेचा जाता है। राशन कार्ड रखने वाला कोई भी व्यक्ति, परिवार प्रति माह इनकी एक अनुबंधित मात्रा जैसे 35 किलोग्राम अनाज ले सकता है, 5 लीटर मिट्टी का तेल ले सकता है, 5 किलोग्राम चीनी ले सकता है। कहाँ से? अपनी निकटवर्ती राशन की दुकान के माध्यम से। इसी में संशोधन करते हुए अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने घोषणा की है कि जल्द ही देश में एक देश एक राशन कार्ड की व्यवस्था की जाएगी। अब देखते हैं राशन कार्ड के प्रकार। राशन कार्ड तीन प्रकार के होते हैं। पहला है अंत्योदय कार्ड। यह किसके लिए होता है? गरीबों में भी जो सबसे ज़्यादा गरीब है, बिल्कुल निचले तबके का, उसके लिए अंत्योदय कार्ड बनाए जा सकते हैं। आप देख सकते हैं आपके दाईं तरफ ऊपर ही ऊपर ये लिखा हुआ है राशन कार्ड किसके लिए? अंत्योदय कार्ड वाले धारकों के लिए, गरीबों में भी सबसे गरीब के लिए। ये जो पिंक कलर में है राइट हैंड में ऊपर ही ऊपर लिखा हुआ है अंत्योदय योजना, ये उनके लिए। फिर दूसरा आता है BPL card, below poverty line card. ये किसके लिए होता है? गरीबी रेखा से नीचे के लोगों के लिए। भारत में गरीबी की रेखा का मापदंड तय किया गया है ना, चौबीस सौ कैलोरी, इक्कीस सौ कैलोरी, जो समय समय के अनुसार चेंज कर दिया जाता है, वही मानक है इसका। ठीक है, तो ये रहा बीपीएल कार्ड, आप देख सकते हैं सबसे नीचे ही नीचे ये जो बड़ा सा राशन कार्ड दिख रहा है ये बीपीएल कार्ड है। फिर तीसरा कार्ड आता है APL card, above poverty line card. ये किसके लिए होता है? जो व्यक्ति गरीब नहीं है, गरीबी रेखा से ऊपर के लोगों के लिए। ये आप देख सकते हैं ऊपर ही ऊपर बाईं तरफ पीले कलर का कार्ड जिस पे लिखा हुआ है एपीएल, तो ये होता है एपीएल कार्ड। तो इस तरह से ये तीन कार्ड होते हैं। मैंने अभी अभी बताया आपको, जल्द ही भारत सरकार एक देश एक कार्ड एक राशन कार्ड की योजना लाने वाली है। अभी क्या होता है, वर्तमान में प्रत्येक राज्य का अलग राशन कार्ड होता है, जिससे गरीब लोग दूसरे राज्य में चल जाते हैं तो राशन की व्यवस्था उनकी नहीं हो पाती। तो प्रधानमंत्री जी की ये पहल है कि देश में एक ही राशन कार्ड हो, जिससे व्यक्ति कहीं पर भी जाके अपना भोजन प्राप्त कर सके, अपने खाद्यान्न सामग्री ले सके। निर्गम कीमत, जिसे हम इशू प्राइस कहते हैं, FCI food corporation of India buffer stock का प्रयोग करके ही राशन की दुकानों के माध्यम से, जिन्हें हम उचित मूल्य की दुकान भी कहते हैं, निर्गम कीमत पर अपना सामान बेचता है।
सरल भाषा में मैं बताऊँ तो ये निर्गम कीमत क्या होती है? राशन की दुकानों पर जो भाव तय किए जाते हैं कि दो रुपये किलो गेहूँ मिलेगा, तीन रुपये किलो चावल मिलेंगे, ये जो कीमत है ना, इसी को इशू प्राइस कहते हैं। अर्थात न्यूनतम समर्थन कीमत पर तो क्या करती है सरकार? खाद्यान्न खरीदती है। और इशू पर प्राइस पर क्या करती है सरकार? खाद्यान्न बेचती है। तो एक तो है खरीदने वाली कीमत, जिसे न्यूनतम समर्थन कीमत कहते हैं, और एक होती है निर्गम कीमत, जिसे बेचने वाली कीमत कहते हैं सरकार के दृष्टिकोण से। तो ये निर्गम कीमत ही वो कीमत है जिस पर हम राशन की दुकानों से सामान खरीदते हैं। अब देखते हैं सहायकी सब्सिडी। सब्सिडी क्या होती है? सब्सिडी वह भुगतान है जो सरकार द्वारा किसी उत्पादक को बाजार कीमत की अनुपूर्ति के लिए किया जाता है। सहायकी से घरेलू उत्पादकों के लिए ऊँची आय कायम रखते हुए उपभोक्ताओं को कम कीमत पर सामान दिया जा सकता है। क्या होता, सिंपल सी भाषा में सब्सिडी क्या होगी? सब्सिडी और कुछ नहीं, उत्पादक अपनी वस्तु को कम कीमत पर बेचे इसलिए उसको सब्सिडी दी जाती है। जैसे आपने देखा होगा गैस सिलेंडर पे सब्सिडी मिलती है, किसानों को कृषि के जो उपकरण खरीदते हैं उन पर सब्सिडी मिलती है। क्यों मिलती है इन पर सब्सिडी? ताकि वो कीमत क्या हो जाए, उसकी कम हो जाए और वो आसानी से उस चीज़ को खरीद ले। अब हम देखते हैं सार्वजनिक वितरण प्रणाली की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं। कुछ योजनाएँ हैं जिसके देखते हैं। पहला कॉलम आपको दिखा रहा है योजना का काम, दूसरा कॉलम है आरंभ का वर्ष, तीसरा कॉलम है कि उसका लक्ष्य क्या है योजना का, चौथा कॉलम है कितनी मात्रा दी जा रही है, और पांचवा कॉलम क्या बताता है इशू प्राइस या निर्गम कीमत, किस कीमत पर उपभोक्ताओं को सामान बेचा जाता है। तो पहली योजना है सार्वजनिक वितरण प्रणाली, जिसे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पीडीएस कहते हैं। उन्नीस सौ बानवे तक ये स्टार्ट रही, उन्नीस सौ बानवे तक ये योजना चली पीडीएस। इसका उद्देश्य क्या था? सभी लोगों को खाद्यान्न उपलब्ध कराना। और इसमें क्या कीमत रखी गई थी? गेहूँ दो रुपये चौंतीस पैसे और चावल दो रुपये नवासी के भाव से सब लोगों को ये बेची जाती थी। बाद में यह योजना बंद कर दी गई और इसके स्थान पर क्या आ गई? नई संशोधित सार्वजनिक वितरण प्रणाली, जो उन्नीस सौ बानवे से प्रारंभ हुई है। इसे हम RPDS revised public distribution system भी कहते हैं। ये किस लोगों, किन लोगों के लिए? पिछड़े ब्लॉक के लोगों के लिए है। इसमें कितनी मात्रा दी जाती है प्रति माह? 20 किलोग्राम खाद्यान्न दिया जाता है। और किस कीमत पर? गेहूँ दो रुपये अस्सी के भाव से और चावल तीन रुपये सतहत्तर के भाव से ग्रामीण लोगों को और शहरी लोगों को दोनों को मिलता है, लेकिन वो पिछड़े हुए होने चाहिए। फिर इसके बाद एक नई और योजना आई, लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली, जो TPDS targeted public distribution system के नाम से भी जानी जाती है। यह योजना कब आरंभ की गई? उन्नीस सौ सत्तानवे में। इसका लक्ष्य क्या था? निर्धन और गैर निर्धन, अर्थात बीपीएल और एपीएल के लोगों को खाद्यान्नों की उपलब्धता सुनिश्चित करना। इसमें कितनी मात्रा दी जाती है? 35 किलो खाद्यान्न प्रदान किया जाता है बीपीएल और एपीएल दोनों को। बीपीएल को क्या, किस भाव में दिया जाता है? गेहूँ चार रुपये पंद्रह पैसे के हिसाब से, चावल पाँच रुपये पैंसठ पैसे के हिसाब से। और एपीएल वाले लोगों को क्या भाव है? गेहूँ का भाव छः रुपये दस पैसे और चावल का भाव आठ रुपये तीस पैसे होता है। फिर इसके बाद कौन सी योजना आई सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत? अंत्योदय अन्न योजना, जिसे हम ए ए वाई के नाम से जानते हैं। यह योजना वर्ष 2002 में प्रारंभ हुई। इसका उद्देश्य क्या था? निर्धनों में भी सबसे निर्धन, अर्थात गरीब तो है ही, गरीबी रेखा से नीचे है ही, उसमें भी सबसे ज़्यादा गरीब, उसके लिए ए ए वाई आई। फिर इसमें क्या मिलता है? 35 किलोग्राम खाद्यान्न मिलता है ए ए ए वाई योजना के अंतर्गत। इसमें गेहूं का भाव दो रुपये और चावल का भाव केवल तीन रुपये रखा गया। फिर उसके बाद आई नई योजना अन्नपूर्णा योजना, जो 2000 में प्रारंभ हुई। इसमें दीन वरिष्ठ नागरिक, जो गरीब हैं और वरिष्ठ नागरिक है देश के, उनके लिए ये योजना आई है, जिसमें 10 किलोग्राम खाद्यान्न उन्हें प्रोवाइड किया जाता है और यह इस योजना में बिल्कुल निःशुल्क खाद्यान्न उपलब्ध करवाया जाता है। फिर 2013 में कौन सी योजना आई? राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम। इसमें किसको मिलता है? सभी योग्य परिवारों को इसमें खाद्य सुरक्षा दी जाती है। इसमें क्या मिलता है? पाँच किलोग्राम प्रति व्यक्ति प्रति माह। प्रति व्यक्ति प्रति माह कितना दिया जाता है? पाँच किलोग्राम। इसमें क्या भाव रहता है? गेहूं का भाव दो रुपये रखा गया है, चावल का भाव तीन रुपये और अनाज का भाव एक रुपये। इस प्रकार से सार्वजनिक वितरण प्रणाली की ये कुछ प्रमुख विशेषताएं हैं। ये सब सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंग है, जिसके तहत भारत सरकार फूड सिक्योरिटी का काम करती है, खाद्य सुरक्षा देने का काम करती है सभी लोगों को। आप इन चित्रों में देख सकते हैं, पहला जो चित्र है ऊपर ही ऊपर, उसमें एक राशन कार्डधारी अपना राशन ले रहा है राशन डीलर से। दूसरे चित्र में आप देख सकते हैं महिलाएँ अपना राशन ले रही हैं। तीसरे चित्र में आप देख सकते हैं परिवार राशन कार्ड है ये। और चौथे चित्र में आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा one nation one card ration card की योजना के लिए कार्रवाई करने के लिए आप देख सकते हैं। इसमें प्रधानमंत्री जी ने एक बहुत बढ़िया प्रयास किया है, जिसमें क्या होगा कि सभी देशों, सभी लोगों को, देश के सभी लोगों को एक देश एक राशन कार्ड योजना का लाभ मिल पाएगा, जिसके अंतर्गत किसी भी राज्य का कोई भी व्यक्ति, किसी भी जिले का, किसी भी गांव का हो, अगर उसने अपना राशन कार्ड बना लिया, ये one nation one ration card, तो वो उसे देश के किसी भी कोने में ले जाए, उसे खाद्यान्न मिलता रहेगा। कोई भी राज्य या कोई भी जिला ये मना नहीं कर सकता कि नहीं, ये हमारे यहाँ नहीं चलेगा। तो सबसे अभूतपूर्व पहल खाद्य सुरक्षा की दृष्टि में।
अब देखते हैं सहकारी समितियाँ क्या होती हैं। सहकारी समितियाँ स्वैच्छिक सहयोग का एक रूप है। स्वैच्छिक सहयोग मतलब आपस में अपनी इच्छा से एक दूसरे का सहयोग करने के लिए गठित की जाती हैं। अनुच्छेद उन्नीस के अनुसार सहकारी समितियों का गठन करना एक मूल अधिकार है और नीति निर्देशक तत्वों का अनुच्छेद तैंतालीस ब सहकारी समितियों के विकास को बढ़ावा देता है। सहकारी समिति व्यक्तियों की एक ऐसी स्वायत्त संस्था है जो संयुक्त स्वामित्व वाले और लोकतांत्रिक आधार पर नियम, नियंत्रित उद्यम के ज़रिए अपनी सामान्य, आर्थिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए स्वेच्छा से एकजुट होते हैं। अगर सरल भाषा में कहूँ तो मैं ये क्या होती है सहकारी समितियाँ? 10 से 20 लोग मिलकर आपस में एक बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो वो स्वेच्छा से क्या करते हैं, एक समिति का गठन करते हैं, सरकार के पास रजिस्ट्रेशन करवाते हैं और उसके आधार पर अपना विकास करते हैं अपने बिज़नेस का। भारत में विशेषकर देश के दक्षिणी और पश्चिमी भागों में सहकारी समितियाँ भी खाद्य सुरक्षा में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती आ रही हैं। सहकारी समितियाँ निर्धन लोगों को खाद्यान्न की बिक्री के लिए कम कीमत वाली दुकानें खोलती है। कम कीमत वाली मतलब उचित दर की दुकानें, राशन की दुकानें। उदाहरण, तमिलनाडु में जितनी राशन की दुकानें हैं उनमें से करीब चौरानवे प्रतिशत दुकानें किसने खोल रखी है? सहकारी समितियों ने। दिल्ली में मदर डेयरी उपभोक्ताओं को दिल्ली सरकार द्वारा निर्धारित नियंत्रित दरों पर दूध और सब्जियाँ उपलब्ध कराने में तेजी से प्रगति कर रही है। गुजरात में सहकारी समिति का सबसे बड़ा उदाहरण दूध और दुग्ध उत्पादों में अमूल एक और सफल सहकारी समिति का उदाहरण है। इसने देश में श्वेत क्रांति ला दी है। आप देख रहे होंगे, जब आप बच्चे होंगे छोटे से, आपके पिता के टाइम से, आपके पिता जब छोटे होंगे ना, तब से ये अमूल डेयरी चल रही है और तब से ये अमूल डेयरी आज तक चली आ रही है। आपने देखे होंगे कई इसके पुराने एड्स पे आते हैं। तो अमूल क्या है, एक सहकारी समिति है जो बहुत छोटे से लेवल से स्टार्ट हुई थी, गुजरात के एक छोटे से शहर से, फिर बाद में चलकर ये पूरे देश में फैल गई। तो सहकारी समितियों के विकास का ये सबसे बड़ा उदाहरण मिलता है हमें। अंत में आप सभी को धन्यवाद मेरा ये वीडियो देखने के लिए। आप इस वीडियो को एक बार नहीं बार बार देखें, इसे समझें। इसे समझने से आपको कोई परेशानी आए तो अपने अध्यापक से ज़रूर बात करें, रिसर्च करें, प्रोजेक्ट बनाएँ, इंटरनेट की मदद लें और इन टॉपिक्स पे और चर्चा करें आपस में, एक दूसरे से ग्रुप में, और इंटरनेट पर रिसर्च करने का काम करें। आप अपने ग्रामीण क्षेत्र में देखें राशन की दुकानें किस प्रकार की राशन की दुकानें काम करती हैं, तो इन सबको मिलाकर आप अपना जीवन का विकास कर सकते हैं और खाद्यान्न सुरक्षा के प्रति आप आगे बढ़ सकते हैं। देश की खाद्य सुरक्षा में आप भी अपना योगदान दे सकते हैं। सरल तरीके से घर में फूड वेस्ट ना करें। अपने परिवार के किसी भी सदस्य को मना करें कि घर में फूड वेस्ट ना करें, खाना बर्बाद ना करें, पूरा खाना फिनिश करें हमेशा। धन्यवाद।